Bihar में शिक्षा व्यवस्था को मुंह चिढ़ाती ये तस्वीर, जहां जानवरों के साथ पढ़ने को मजबूर नौनिहालों का भविष्य। एक तरफ सरकार जहां शिक्षा व्यवस्था को चुस्त दुरुस्त होने की दावा करती है, लेकिन ये तस्वीर बिल्कुल उल्टा है, क्योंकि इस सरकारी स्कूल के पास न तो अपना भवन है, न ही कोई और संसाधन, लिहाजा बच्चे खुले आसमान में पढ़ने को मजबूर हैं। जी हां, हम बात कर रहे हैं पूर्वी चंपारण के पताही का, जहां पर स्थित नवसृजित प्राथमिक विद्यालय रामपुर मनोरथ का, जहां बच्चे पशुओं के साथ बैठकर पढ़ाई करते हैं। कारण ये है कि स्कूल के पास अपना न भवन है, जबकि स्कूल की स्थापना दशकों पूर्व हो चुकी है, लेकिन सरकार की लापरवाही के कारण आज भी ये स्कूल अपने बदहाली पर आंसू बहा रहा है। वहीं जब छात्र और उनके अभिभावक से बातचीत की गई तो उनका क्या कुछ कहना है, सबसे पहले आप वो सुने।
क्या
मेरा नाम सीमा कुमारी है एन पी एस रामपुर में माई स्थान। बारिश आता है तो हम लोग भीग जाते हैं कि बहुत दिक्कत होता है हम लोग के बैठने में।
स्कूल का क्या नाम हुआ?
एन पी एस रामपुर में माई स्थान।
विद्यालय नहीं है क्या?
नहीं है।
बारिश के समय में क्या परेशानी होती है?
हम लोग को बैठने में जगह नहीं मिलता है, हम लोग भीग जाते हैं।
क्या नाम हुआ आपका?
नाम सीमा कुमारी।
बच्चा के पढ़ने में दिक्कत होता है। बच्चा पढ़ता है तो घाम में इधर से उधर भागता है।
ये जगह नहीं है कुर्सी नहीं है टेबुल नहीं है ये सब परेशानी है। लड़का सब बारिश में कहाँ जाएगा? धूप में बैठ के पढ़ता है मास्टर क्या करेगा? सरकारी स्कूल रहेगा तब ना प्राइवेट आदमी पढ़ा रहा है।
कहाँ पे?
मनोरथा पता ही थाना रामपुर मनोरथ।
आपने विद्यालय के छात्र और उनके अभिभावक दोनों को सुना। छात्र का कहना है कि वो लोग इसी तरह पशुओं के साथ पढ़ाई करते हैं। वहीं अभिभावक का कहना है कि स्कूल का अपना भवन नहीं है, जिस कारण बच्चे मवेशियों के साथ पढ़ाई करते हैं। वहीं आपको बता दें कि ग्रामीण क्षेत्र में चल रही इस स्कूल में सुविधा के नाम पे कुछ नहीं है, क्योंकि जब भवन ही नहीं तो शौचालय, चापाकल, किचन कहाँ से हो। स्कूल में पढ़ रहे बच्चों की हालत को देखते हुए पूर्व प्रखंड प्रमुख ने अपना एक पशु घर दे दिया, लेकिन बच्चों का दुर्भाग्य ये है कि उस कमरे में मवेशी का भी बसेरा है, जिसमें जैसे तैसे बच्चे धूप और बरसात से बचने के लिए जानवरों के साथ बैठकर पढ़ाई करते हैं।
साथ ही मध्याह्न भोजन भी करते हैं। विद्यालय के प्रिंसिपल ने कहा कि उन्हें जिस तरीके की सुविधा है उसी सुविधा में वो पढ़ाई करवा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं bihar सरकार पे, शिक्षा व्यवस्था पे सबसे बड़ा सवाल खड़ा कर रहा है ये मवेशियों वाला school, जहां पे बच्चे और जानवर एक साथ पढ़ाई करते हुए देखे जा रहे हैं। तो फिलहाल के लिए इतना ही। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करें, फेसबुक पेज को लाइक करें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।